हलो फ्रेंड्स तो मैं आपका स्वागत करता हूँ हमारे इस चैनल में Knowledge and Enlightenment में आज हम जानने वाले हैं एक बहुती शांदर कंपनी जिसका IPO आनने वाला है BLSE Services Limited जी यहां दोस्तों यह इस कंपनी का IPO आनने वाला और बहुती शांदर कंपनी है आईए बिना दरी के इस कंपनी के बारे में डिटेल में जानते हैं एक IPO अलट आया है 30 जनवरी को इसका IPO आ रहा है BLSE Services IPO is a book built 310.91 करोड इस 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 एंटारली fresh issue of 2.3 करोड shares तो 2.3 करोड shares जो है fresh issue share है और 310 करोड का एक छोटा ही IPO आने वाला है BLSE Services IPO open for subscription 30 जनवरी को जो open होगा और 1 फरवरी को जो जोगा allotment expected to Friday 2 फरवरी को allotment हो जाएगा और इसकी जो listing है वो Tuesday 6 फरवरी तक listing हो जाएगी जो IPO का price band रखा है वो 119-135 रुपे पर share रखा है minimum load size जो है वो 108 share का है 108 share इसमें minimum आपको लगाने पड़ेंगे minimum investment जो है वो 14,580 रुपे का है ठीके और NIA के टेगरी में आप 14 loads लगा सकते हैं 1512 share के लिए 2,4,000 रुपे तक आप 14 load लगा सकते हैं अब बात करते हैं इसके बारे में details से IPO की date क्या है 30 January को start होगा 30, 31 और 1, 3 दिनी IPO रहेगा एक फरवरी को इसका end होगा Face value की बात करें 10 रुपे पर share है price band जो है 119-135 रुपे है load size 108 share है Total issue 2.3 करोड share है सारे के सारे जो है वो fresh issue है Open cup होगा 30 तारिक को, close cup होगा 1 फरवरी को, basis of allotment 2 फरवरी को, initiation of refund Monday 5 फरवरी तक आपका पैसा आपको return हो जाएगा Most of the शनिवार को ही हो जाएगा Credit of shares अगर देखा जाए तो 5 फरवरी को credit हो जाएगा और 6 तारिक को जो है आपकी listing हो जाएगी आपका जो cut off time है UPI mandate का मालीजी आप लगा देते हैं और UPI mandate नहीं कर पाते हैं तो 1 फरवरी को शाम 5 बज़े से पहले अगर आप UPI mandate कर देंगे तो यह IPO में आपका apply हो जाएगा जी हाँ दोस्तों must apply IPO है आई जानते कम नहीं करती क्या है 2016 में BLS e-services limited एक digital service provider है जो जैसे NSDL अपना काम करता है वैसी e-services प्रोवाइड करने का काम करती है Company service offering can be categorized into part 1 business correspondent service assisted e-service e-governance services है ना The company being subsidiary BLS international service जो कि पहले से listed है है ना as a visa, passport, consular, citizen service stated potential government across Asia, Africa, Europe, South America, North America, Middle East में बिसका कारोबार है It is the only listed company engaged in domain in India या इस domain में एक मात्र डिस्टेट कंपनी होगी By 31st माँ 2023, the merchant network growth is 92,427 in order to serve the understand and unserved population in hard-to-reach areas The revenue form, operation, financial year 2021, 2023, where 6,700,9,000 और 24,000,000,000 अगर देखाए तो 24,000,000 करोड रुपे का आसपाल यह तेजी से बढ़ रहा है 243 करोड रुपे As June 30, 2030 companies total 3071 employee है जिसमें सब 2013 जो है वो contextual based employee है और बाखी के जो है वो permanent employee है आईए दोस्तों इसके बारे में और जानते है Financial information की बात करें तो 30 September 2020 इसको assets 213 करोड के हैं March में 189 करोड के थे 35 करोड 31 में 2021 में 40 करोड तो आप देखेंगे 2021 ने company लगबग 5 गुना हो चुकी है revenue भी continuous बढ़ रहा है इसका Last quarter से थोड़ा सा revenue September quarter में कम रहा लेकिन उसकी तुलना में देखा जाया तो continuous जो है इसका बढ़ रहा है Last quarter में थोड़ा profit भी इसका कम था Net worth जो है 120 करोड रुपे की हो चुकी है Total borrowing अगर सबसे अच्छी बात क्या है जो borrowing है इस company के ओपर वो Zero borrowing है मतलब उधार नहीं है तो यह company बहुत ही अच्छी company है ठीक है इसने 2000 मतलब बोल सकते हैं कि By 1500% का profit जो है और P80 profit after tax जो है 287% इसका Rose हुआ है मतलब कहने का मतलब बहुत ही शांदर company है यह Return on equity देखा जाए तो 33.33% है Return on ROCE जो अगर देखा जाए 30% है Debt to equity 0.05% RONW जो है 16.46% Profit to book value जो है इसकी वो Price to book value जो है इसकी 7.2 है कहने का मतलब जो है Company बहुत शांदर है छोटी company है 12.26 करोड का इसका total cap है मतलब यह company जो है Small cap है न और सबको must apply IPO है क्यों पहली चीज़ जो आप company आपसे पैसा ले रही है वो किस काम में लेगी Technology infrastructure को strengthen करने में Fund initiative for organic growth By setting BLS stores Achieving inorganic growth through acquisition और general corporate purpose तो equation करेगी General corporate purpose से use करेगी Growth को बढ़ाएगी New Capacibility और infrastructure को करेगी सबसे important बात दोस्तों Gray market premium में इस company का अभी बहुत ही दमदार परदर्शन है Investor gain की report के recording यह जो share है 135 रुपे का है और इसकी अभी की gray market premium देखे जाए तो वो 142 रुपे चल रही है मतलब जो है आपका पैसा वो double कर देगा डबल कर देगा मतलब लगबग लगबग अगर हम देखें तो 115% का return हमें इस company में देखने को मिलेगा अगर आप इस company में लगबग 14,580 रुपे लगाते हैं तो कम से भी कम जो आप इसका 30,000 रुपे के आसपास आपका यह open होना चाहिए अभी जो इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम शो कर रहा है बले 277 रुपे के आसपास जो है company बाजार में लिस्ट हो सकती है और पहले ही दिन निवेशक का पैसा दुग ना हो सकता है तो हमारी तरफ से आप अपने financial advisor से सलाह लेकर इस company में apply कर सकते हैं और ऐसे ही वीडियो के लिए आप subscribe करिए channel thank you so much मिलते हैं next essay वीडियो में thank you